रगु सिंगानिया उसकी पत्नी शेलजा सिंगानिया और बेटी अनामिका रगु सिंगानिया को यूए में आकर 32 साल हो चुके हैं दो सो लोगों को रुजगार देने वाला इनकी तीन एलियूमीनियम फाब्रिकेजन कंपनी थी धे सारे ओर्डर्स अयाशी की जिन्दगी अच्छानक से सब कुछ हाथ से चला गया एमबेसी सेंटर में रहने वाले सैकडो लोगों के बीच में सरकार की तरफ से फ्री टिकट पाने वालों में इनका भी नाम है अभी हम बताने जा रहे हैं इस परिवार की कहानी को कDPर में रहे हैं लोपन है प्री इस पारा этой इस कुछ है से विर शारहीं बताने अच्छा हैं जाले लोग皮पोरी और रहे हैं लोग भीसांट हो लोग इससारा में पाने जार ये भीसांवेश새या आर रहे हैं बार प्रवार्ण बजय को प्रवारा कुराना मेथ्यू और उसकी बीवी है रेनू मेथ्यू कुरानों को 28 साल हो चुका है मीडल इस्ट कंट्री में आकर होटल बॉई से अपना कैरियर शुरू किया कुछ ही सालों में तीन स्टार होटल और दो डांस बार का मालिक बन गया उसकी बेवी रेनू यूए में दुबई की बहुत नामचीन ब्यूटीशन थी और खुदी एक इवेंट मैनेजमेंट की मालिक होनगी सोच अपना ब्यूटीशन भी चलाती थी बिजनस से आई हुई कमाई को दोनों दुबई में ही इन्वेस्ट करते थे गाड़िया, घर, प्रॉपर्टीश सारे थे अचानक से सब कुछ हाथ से निकल जाता है अरवी लोगों का दिया हुआ होटेल स्टोर रूम में फिलाल दोनों ठहरे हुए हैं खुराना टेक्सी चलाता है और बीवी रेनू अरवी लोगों का कर्श चुकाने के लिए अपना जिसम बेच कर आती है कर दो कर दो कहै कर दो कर दो में। रगु सिंगानिया और उनकी पत्नी सेलजा सिंगानिया और बेटी अनामिका रगु सिंगानिया को युए में आकर 32 साल हो चुके हैं 200 लोगों को रोजगार देने वाली इनकी अल्यूमिनियम फैब्रिकेशन की कमपनी धेर सारे ओर्डर्स आयाशी की जिन्दगी अचानक से सब कुछ हाथ से चला गया एंबसी शेल्टर में रहने वाले सैकडो लोगों के बीच सरकार की तरफ से फ्री टिकेट पाने वाले में इनका भी नाम है हम आभी बताने जा रहे हैं इस परिवार की कहानी कॉफी कॉफी मतनु परिअल्या न फॉं करने के लिए बाडर वोल शुकी हो फोन शेजों करके पता करने के लिए रहा ड़े वड़े वड़े एब आज हारी है जा रहे है एलो सलीजी तूर संजना भटर है लो हेलो मारुदी स्वामी है क्या कितिनी बार बोला तेरे को नाक में जर्दा मत डाला कर हेलो हाँ बोलो मुझे सुना ही दे रहा है स्वामी जी मैं हूँ नट राजन अभी कहां पूंचे हो अभी हमने सोला प्रक्रॉस किया है अच्छा आने में कोई तकलिफ तो नहीं हुई ना कोई तकलिफ नहीं अच्छा सुनो नौ और असी के बीच में नंबर बता नौ और असी के बीच का नंबर तस बोलो तस नंबर है उन्यासी साथ और नौ यह तो शुक्रगरा कि राशी है तुम्हारा काम सफल होगा पक्का है लेकिन फिर भी जरा होश्या रहना तुम जिस का के लिए तुम के लिए त्या रहे हो अरे वाप्रे एक आप में गड़ कर सकता है और यह ती नंबर कर दिया तीरी तो ऐसी की तैसी हाँ है था अरे इसको अगर वड़ा काऊंगा तो तुमें मुझे अमिदा बच्चन कहना पड़ेगा अमिर खान कहना पड़ेगा तुमको सलमान खान कहना पड़ेगा भाई तुम्हारा मेरा जो शरीर है वो एक मंदिर की तरह है ये 2000 साल पहले रिशी महात्माओं ने बोला है इसलिए शरीर को संभाल के रखना पवित रखना हमारा काम है लेकिन ये वड़ा खाके हमारा शरीर इस सवचाले जैसा हो जाएगा समझा इसको देखके भगवान भी आजकल हमारे शरीर गे अंदर भगवान जो रहना नहीं जाते उसका कारण हमारा खाना भी है पता एंद में डुम्हे डू यू नो जैट वड़े वड़े होड़े वड़े वड़र यही है वड़ा खागे दिखो वड़ा खाओ आपकी शहर से हू रतनागरी जा रहा रहो न चार्जर अभी दे दिती हूं नहीं देगी तो भी कोई दिक्कत नहीं तुनो इस ट्रेन में चड़ने से पहले मैंने तीन पैक लिया था तुमको ऐसा तुनी लग रहा ना कि मैं ज्यादा बात कर रहो हूं ऐसा तुनी मतलब मैंने जो भी बात किया सच्छा जो है करना क्या चेंए सर्ड ए किला खाव गया खाव गया खायेन सर्ड? अरे उसके पीछे उसके पीछे इसे तो कुछ भी समझ में नहीं आता बेवकुफ कहीगा कॉफी कॉफी अरे जल्दी आओ अब नंबर मिल गया उसका नाम हट्टी रेड़ी है शंकर गड़ से वह हमारे साथ आएगा और सही जगा का पता उसी को पता है उसका साथ रहना हमारे लिए बहुत जरूरी है अब ठीक है कॉम तूर में आर्यपुरम एक बार है फेमस बार है प्लाइट में स्रिफ बिजनस क्लास में जाने वाला नत्राज नाम का मालेक क्यों यहां स्लीपर क्लास के बातरूम के बाजो में बैठा है वो भी चिपकर मैं नहीं पूछूंगा कहा जा रहा है यह भी नहीं पूछूंगा मुझे कुछ में तुम यह बगड लौ रहा है इसी क्या बोल रहा है इसे सब पता है क्या है तुम्हें एक लाथ मारूंगा ना मुझे क्यों बोल रहा हो हाँ बेठे बेठे थोड़ी खाय नहीं खाय जाए पूरा कीचो इसको चलिए तरा अरे यह किदर गया अरे केला खाया ना तो बातरूम में होगा कोई आतो नहीं रहा है ना कोई नहीं है थे हेलो स्वामी में हूँ क्या हुआ स्वामी आपने चो कहा वो सच्रिकला एक आदमी गाड़ी में चड़ा है अच्छा आप चालीस से सत्तर के बीच में पचाज बोलो पचाज परे नंबर है उनसर यह तो अरिशब राशी है पहाड के पानी के जैसा आते जाते रहेगा अगर तुम संबल के रहना समझें नहीं तो हेलो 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 वह अरे वह प्रे सुनो जरा रुको ना हम लोग कहां जा रहे हैं जरा बताओ तो तुम मुझसे पोछ रहे हो अरे हम लोग कहां जा रहे हैं कहां से आरे तुम्हें पता है ना तो बताओ हमें बताओ क्या आजो तुम लोग ज मेरे पूरे सोला बार बन पड़े है क्या बोले हो मेरे पूरे सोला बार बन पड़े है उन में से कुछ बार करने के लिए मैंने बहुत सारे लोगों को बहुत सारा पैसा खिला कर रखना था तभी मारुति स्वामी ने बोला नागमनी लाकर पूजा में रखेगा तो सारी तकलिफ दूर हो जाएगी और वो जो भी बोलते हैं सच होता है लेकिन यह जो चीज है वो मिलनी चाहिए ना क्या बाइस आप इदर देखो इसे पढ़ने से पता चला कि कि धर का है और यह पूरंबार रिजर्विशन चार्ट में भी देखा तो नाम मिला बस इतना ही आप लोग कहीं भी जाओ मेरा रास्ता लग है सुनो एक सला देता हूँ यह चोरी मर्डर नागमनी जैसी बातों पे तुम लोग ध्यान मत दो समझें किसी को जानने के लिए थोड़ा बोट दिमाग लगाना पड़ता है समझें कितनी बार मैंने फोन किया फोन क्यों ने उठाया रसोई में कोई भी समान नहीं है मैंने सिम चेंज कर दिया नया नमबर लिया है ऐसे सिम बदलकर घर बदलकर कब तक जियेंगे तो फिर मैं क्या पर हम इससे पहले कहीं मिल चुके हैं सुबह से ट्रेन में ही तो है मिल चुके हैं हां एक्जैक्ले वही सोच रहा था इसले जरा सा अरेक की जिंदगी एक जंगल जैसी होती है बारे इसके अंदर कौन है कैसा है कुछ पता नहीं इस कंपार्टमेंट के यादरी लोगों के बारे में जरा सोच करते हैं हसते खेलते बाते करते हुए आज की दिन निकल नहीं लेकिन कलका क्या होगा किसको पता एंडरू स्टोन ये एंडरी इसके दो बच्चे लोग एक बड़ा लड़का हाट पेशन्ट है ये लोग ट्रीटमेंट के लिए जा रहे हैं अभी अभी फोन पे अपने घरवालों से जगड रही थी अपने घर के हिस्से के लिए मुंबै अपनी पहले पिचर को अपनी मा को दिखाने के लिए आसाम जाने वाला है मंकर और इनसे मिलो वोपाल की फैक्टरी में आग लगने से कई लोगों को परेशानी होई उनके लिए लड़ने चारा है मुंबै के खोट में फादर जैसू राजन इनकी समस्या और हमारी समस्या काफी अलग है तुम कभी आसाम गए हो मेरा बच्पन आसाम में ही गुजरा है सच में मेरी वाइफ वही की थी शादी के बाद हम दुनों वही रहते थे हमें वो जगह बहुत अच्छी लग थे वोट ब्यूटिफुल नाइट उस दिन से आयम एनिमेटर भाइ प्रोफेशन बुवन भाइ के दो गानों का एनिमेशन का काम मैंने ही किया सच में आज जिस आदमी से मैं ट्रेंड में मिला वो बहुत अच्छा है मुझे यकीन है इसे मैं कही तु मिला हो कहां मिला हो रेंक कारते हैं अजिफ्ट यूल यूल अजिफ्ट यूल अच्छा ठीक है, नहीं, आच्छा में देख लोगो अर भाई यह ट्रेन क्यों रुक गई अरे भाई लगता है गारी खराब हो गई है अरे भाई लगता है गारी खराब हो गई है ट्रेन को यहां से आगे जाने में 24 घंटा लग सकता है अच्छा अनन्द रामन, CEO and Chief Editor, Pravasi Channel, Am I right? मैं कुछ दिन वी एई में था, I am John David है पूरी गडबड हो गई, कलेकारजंट मीटिंग है कारवार में, अब क्या करें, ट्राफिक के वज़े से लेट हो गया और फ्लाइट मिस हो गई भाग दोड़के ट्रेन पकड़ी और यह भी लेट हेलो, हेलो, मारती स्वामी है ना, मैं नट राज बोल रहा हूं लगता है कि गाड़ी बहुत देर तक रुखने वाली है, यहां बैटने से बटर बाहर चलते हैं, चलो चलो, प्लिस कम यह लो, भाई दो निम्बू बानी, दो जूस आप कहां जाने वाले हों, कारवार कट्टी कट्टी है, अब कल अगर निकले गा तो कारवार जाने का चांस नहीं है, मंगला वरम से दूसरी रोट से जाएगे, मैंने अभी रेल्वे हेल्प लाइम से बाद की है, एक जूस, यह बाई रोट करवार जाने के लिए कैसे जाना होगा, कार बस तो नहीं मिलेगा आपको यहां से, ट्रक वगरा कुछ मिल सकता है, आपको यहां से, हाइवे पकड़ के जाओगे तो बीस किलो मिटर पर एक मंदीर है, वहां से तुम को बस वगरा मिल जाएगा, वहां से बी शादी हो गए, लव मैरेज, मेरे भी लव इन टाइम आफ कॉलरा, मार्केस की किताब पड़ी है तुमने, उनकी एक कहानी है जिसमें कहानी का हिरो युद्ध करके लोड़ता है, और वो अपने प्रियसे से मिलना चाहता है, पर वो उससे नहीं मिल पाता है आसाम के एक अनात आश्रम में, मल्यालम के एक स्कूल में, वहां के फादर द्वारा पाला पोसा एक अनात हुमें हपते में एक दो बार, रेलवे कॉंट्रेक्टर अपनी बेटी के साथ आश्रम में आता था, तो उसकी उमर दस साल रही होगी, थोड़ी बिला आश्रम की परवाना करते हुए, उसे देखते ही, मैं उसके प्यार में पढ़ गया मैंने उससे अपने प्यार का इजहार हर तरीके से करने की कोशिश की, पर उसने मुड़ कर भी नहीं देखा दर्सवी की एकजाम खत्म हो गई थी, आसाम से अपने सारे कामों को खत्म करके वुरेलवे कॉंट्रेक्टर अपने काउच छला गया पहाड़ों के उपर से धड़क-धड़क करते जाने वाली ट्रेन देखकर मेरी आखों में आसुआ लग-अलग शेहरों में मेरी सिंदगी बीचते गई और मैं कार्टून बनाने लगे अपने मेरी उमर चाली साल थी तब ही मुझे एसास हुआ कि मेरे सपनों के राजकोमारी यहीं आसपास है अन्ना हाँ वो मेरा पती है अन्ना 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 पीचे बैटी थी जॉर्ज काड़ी चला रहा था अन्ना जो हन्ना के पिता जी थे मैंने उनको अपना परिचर दिया और उनका अच्छा दोस्त बन गया जब भी मुझे समय मिलता तो मैं उनके साथ वक्त बिताता था क्योंकि मुझे हरना से भी तो मिलना था जैसे सोचा वैसे हो रहा था तो एठी सुभ ही जा जाना है अहीं पापा जाना है अरे जोर्ज वेट कर रहा है जो ज़ल्दी जाओ कभी सोचा नहीं था कि ऐसा भी होगा जैसे कि किसी ने मेरी आखे बं कर दी हो उसी दिन से 3 मेहने के बाद एक कार एक्सिदेंट में जॉर्ज मर गया नसीब अच्छा था कि हन्ना बज गई क्योंकि उसे पीछे बैठने के आदत जो थी मैं तुमसे प्यार करता हूँ मुझे सारी बाते सपने जैसे लग रही थी अब तक मैं सोच रहा था कि वो मुझे मिलेगी या नहीं और आज वो मेरे साथ में थी अब जल्दी मिसे सुनना प्रिंसि использ के ऑफिस में है जलदी ऐके आ नहीं राड बैक इस कार्या नहीं में क्यारेक्टर हम ने है वो एक स्कूल से रिलेड़ेद्र कुछ बच्चों से बनेरे इरिलेड़ेड़। कुछ टीचर से रिलेटेड है, मतलब हमारी सारी स्टोरी जो है वो टीचर और स्टूडेंट को लेकर है, it's so funny है ना, इसमें हन्ना भी है, अरे साथ, come on you can, no I can't, come on हालो जोर्ज को गुजरे एक साल हो गए है, कल उसकी पून्य थिथी है, please come, yeah हाँ, ठीक है, हाँ हाँ उसकी माता पिता ने फॉम आइलेंड में एक रिसोर्ट बुक किया, वो दिन मेरे लिए बहुत खुशी का दिन था हाँ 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 झाल झाल पाई लोग ये लॉरी यही तक की है उत्रो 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 आएवे जाने के लिए गाड़ी मिलेगी अभी नहीं मिलेगा सुबा देखना पड़ेगा मेरे लिए मत बनाना अरे कुछ तो ले लो नहीं अभी मेरा मूड नहीं अनन तुम्हारी कोई समस्या है क्या बताओ न अगर ऐसा कुछ है तो दिल खोल कर अपनी बात बता दो हर समस्या का समाधन है मेरे पास मुझे लगता है कि हमारी कहानी एक जैसे ही हो सकती है सच्छे प्यार को अगर पाना है तो ओशो ने सही कहा है ओशू रजनिश जानते हो न ओशू ने कहा है कि दुख जो है उसका कारण हम स्वयम हैं यह मेरा हम हमेशा ही भविशक ही सोचते हैं और वरतमान में क्या हो रहा है हम भूल जाते हैं कभी हम भूत काल के बारे में परिशान होते हैं लीव इट यार वरतमार के बारे में सोचो करना होते हैं कर दो की अरतमार के बारे में होते हैं कि जात रार, वो घ्र शायाओ, यॉङितन दिटने के औल की बारे सकेक हैं अरे नहीं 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 तुम ब्रॉड्कास मेंस्टर से मिलोगे तो काम हो जाएगा मैंने सब कुछ बता दिया है मीटिंग की डीटेल मुझे मेल करो ठीक है अगले महीने दस्तारिक के पहले क्यों टेल का फूरा डीटेल सब्मिट करना है चाहे हाँ लाव दो यहां बैठो अराम से तुम इतना परिशान क्यों दिख रही हो जो हम करने जा रहे हैं वो बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है बहुत तर लग रहा है अरे पगली जरा सोचो तो यूएई में पहला मल्यालम चैनल यह बहुत बड़े साहस की बात है अच्छी तरह सोच समझ कर ही मैंने यह फैसला लिया है यह वहां यूएई में पिछले दस सालों से मीडिया में काम कर रहा है और यह खुद मेरा साथ देने के लिए तयार है ए इत्स मैं ड्रीम तुम्हें पता है ना आधा रास्ता तैय कर चुका हूं मुझे कंफ्यूज मत करो प्लीज सब लोग आ गये ना प्ले करके दिख्याओं यूएई के परसिद बिजनेसमेन और पब्लिक सोशल वरकर शीशा बीन मुहम्मद आज टॉप 10 में हमारे साथ नमस्कार नमस्कार हेलो हाँ जोए इंकल बोली है क्या रहे परवास ने तो कमाल ही कर दिया ऐसा कुछ नहीं है अगर ऐसे ही चला तो चैनल से हम सब का पत्ता इकड़ जाएगा अलहम्दुलिल्ला अब टाइम मिला तुमें फोन करने का अरे हाँ यहां आने के बाद फोन करने का टाइम ही नहीं मिला तुम जानते हो यहां बहुत सारा काम है बिटीया सो गई क्या जरा उसे फोन दो ना तो बिटेजर है उसे बुलाओ ना उसे बात करने का मान नहीं है अगर बच्ची से बात करने का मान है तो कल फोन करो यह भी ना लोगों जो डिवाए के फाइनेंस मिनिस्टर ने अपने देश वांपस लौट जाने को कहा है पुखता सबुत ना होनी की वज़े से UAE में मौजुद तकरीबन दो लाख लोगों को UAE की सरकार ने उन्हें उनके वतन वापस लोट जाने का निर्देश दिया इस सिलसिले से देखा जाए तो जो लोग बेरोज़कार हुए है उन्हें मजबूरी में अपने देश वापस लोटने के लिए बेवस होना पड़ रहा है यहां के लोगों से बात करके पता चला कि लोग तकलिफ में हैं हमारे चैनल प्रवासी निउज ने इन सब से बात की आया गया है हाला कब तक ठीक होंगे इस बारे में अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता इस आलात को देखते हुए इंडिया से आये काफी लोग खाना और ना रहने की बेवस्ता की बज़े से आपस में लड़ जगड रहे हैं ऐसी खबरे रोज आ रहे हैं देखते हैं सरकार क् ने काम शुरू किया है अब आप ही ना कहेंगे तो हम कहा जाएंगे हां हां मुझे पता है तो सर हेलो हेलो सर हेलो जॉन सर ने ना बोला जैसे ही रिजिस्टेशन हुआ मेट्रो का ओर्डर कैंसल हो गया है हेवी लॉस अभी पांच पैसा भी नहीं लगाने का बोल रहे हैं एक एक करके लोग साथ छोड़ रहे हैं मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है हलो हॉस्पिटल में हूँ हां आ गई क्या आनंद पांच पैसे भी हमारे पास नहीं है ऐसे समय में पापा को तकलीफ नहीं देना चाहती हूं लेकिन दे रही हूं यह सोचकर मुझे अपने कि अपने बाश्मान ता मुझें यह से खुचेश कर दो अचाहँ है यह तो अश्याग में पार्टी थे आए अचिए देनी होगी रेवति की डिलिवरी हूई है बेटी हूई है शुबेगे चार बजे हूई है हाँ मैं फोन रेवती को देता हू है यह यह रोग है यह बदा हलो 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 जब रात को मैं फ्लैट में गया तो रेउती को कॉल किया और उसने उठाया नहीं फिर अपने साले को कहा कि उसे बात करवा दो लेकिन उसने बात ही नहीं की है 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 ऐसे माहौल में अभी अभी एक ख़बर मिली है कि बिजनस में लौज खाये एक इंडियार ने खुदकुशी कर ली है पेट्रोलियूम मंत्राले के अंडर में काम करने वाला रफीक मौहमद नाम के इस अगर ऐसे ही चला तो हमारा भी राम नाम सत्य हो जाएगा यूए में कंस्ट्रक्शन की काम पर लगी हुई कोड राशी 582 मिलियन डॉलर का काम रोग दिया गया है फिर कॉल आया तू बात करो है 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 ओके आल ट्राइए क्या हुआ दो दिनों के भीदर की उटेल में डिव पीए करना होगा नहीं तो कर लाइसेंस रद हो जाएगा तो मुहमद अली से एक बार वापस बास करके देखो ना है कुछ खायदा नहीं बहुत लोगों का कंस्रेक्शन का काम बंद है मुहमद अली का भी दो यूरिट का का काम बंद बढ़ा है अब हम क्या करेंगे किसी स्टाफ का पेमेंट भी नही सब्सक्राइब करना पड़ेगा है कुछ तो करना पड़ेगा कोई ऐसा है कि जो में प्याज पर पेसे देदे हैं है पर उनकी पॉलिसी बहुत खराब है यह सब सोचने का वक्त नहीं है कैसे भी अपना काम निकालना है नहीं है वह सब लगना पैक पैक करके तुरंद रेडियो जा क्यों क्या हुआ कल तुम्हें अरेस्ट किया जा सकता है ऐसे हमें इंफोर्मिशन मिली है शायद बैंक वालों ने कंप्लेंड की है अभी के अभी यहां से जाना होगा तुम्हीं इंडिया भीजने की में व्योस्ता कर रहा हूं जामन के प्यार की स्टोरी तो क्या कहा था अपने दुख को त्यांक के वर्तमान में चीओ प्यार कानंद लो हुआ है यह भगवान बीना कुछ पताय बगर कैसे हां वो जलसी जल्दाना पड़ा हुआ खाने के लिए कुछ लाओं क्या नहीं मैं जरा सोँगा के भी साविए . कि लाओं जरेता है compadh तुम किसी से डर रहे हो, क्या प्रोब्लम है? अपना चैनल यहां चलेगा ना भया? चलेगा पर पैसे जादा लगेगा पहले उदर का चलने दो फिर बाद में देख लेगे बार खेल बारो बैटी ओ जरह इधर आओ पापा आ गया तो मामा को भूल गई इधर आ रहे हैं बहुत बोर हो रहे हैं खेलने दो हमें हेलो, हाँ, बोलो ना, देखो, मेरा मतलब है, मैं दो हप्ते में भिल्कुल ठीक कर दूँगा, सच में भाई, सहाब जब तक नहीं आएंगे, हम सब यहीं इंतिजार करेंगे, चोले ले, वहाँ जाके रुकते हैं मेरे पास अभी यही है, अभी घर में कोई गैर आदमी नहीं आना चाहिए यह लोग, चैनल शुरू करने के लिए जो बैंक से लोन लिया था, उसके लिए बैंक से नोटिस आई है नितीश ने मुझे फोन किया था, कल से मैं चैनल जॉइन कर रहे हूँ खा बटा बाई, दो चाहिए देना, हाँ सुन, अभी के लिए अपना घर बदल ले, कलंबोली में मेरे दोस का एक फ्लाट है तुम लोग कल ही वाशिप्ट हो जाओ, रेवती नए चैनल में जोइन हुई है न, उसके लिए वहां से आना जाना अच्छा रहेगा और ये पैसों की दंगी के वज़े से सिर्फ तुम ही परिशान नहीं हो, मंद को शान्त रखो, कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकलेगा, तुम अभी सिफ शिफ्टिंग के बारे में सोचो इरान सरकार अपना फैसला सुनाने में देर कर रही है, और अपनी बातों से चिंगारी उगल रही है, आतंगवादियों के हमले से अब तक लगबग 60 लोगों की मौत हो चुकी है, पुदिस के निग्रानी में रहने वाली पबलिक की भी मौत हो चुकी है, एक ही समय पर दोन तरफ से हमें ऐसी सूचना दी गई है, हेलो, जूटे, अगर तुने हमारा पैसा सिरी तरह से वापस नहीं किया ना, तो तेरा हाथ पर दोड़ के अपाहिस बना देंगे, तू अपने बीवी बच्चे को पीच रोड पे देखना चाहता है, क्या, सम भाई, वो मैं, आकरी व जैसा आपने कहा, अगले हपते मिलते हैं, ओके, देन सी यू, अब मैं तुम्हें कैसे समझाओंग, आज कल हाथ बहुत तंग है, ऐसे में पैसे का जुगाड कर पाना, फिर कभी होगा तू जरूर करूँगा, समझ रहे होने मेरी माँ, चलता हूँ, मेरी एक गलती के वज़े से यह सब हुआ, इन सब की जड़ मैं ही हूँ, उधर के बैंक से लिया गया लोन तो थोड़ा संभाल सकते हैं, थोड़ा नेगोसियेट करके, थोड़ा टाइम लेके, धीरे धीरे चुका सकते हैं, लेकिन इधर के ब्याजवाले तो जान ले लेते पैर पकड़ों तो भी सर पे सवार हो जाते हैं, चैनल में काम करके थोड़ा बहुत संभाल सकते हैं, लेकिन इन लोगों का तो दस लाग के उपर ही देना पड़ रहा है, वो भी दो तिन के अंदर, अब तुम्हीं बताओ मैं क्या करूँ, ऐसे में मुझे एक रास्ता आपने प्यार के बारे में कहा था ना, पांच साल उससे प्यार करके शादी किया है मैंने, आपको पता है, पता है आपको, एलसी चैनल जब मैंने शुरू किया था, उस वक्त मैं नल का फानी पीता था, बिन्रेल वाटर नहीं पीता था, उस पैसे को बचा बचा के मैंने, मैं उसे भेजता था, मेरी बीवी बच्चो को जो सुविधा नहीं मिलती थी, वो मुझे नहीं चाहिए, नहीं चाहिए थी मुझे, इस बात को वो कभी नहीं समझे, इतनी मुसीब्तों के बावजूद, मैं खुद को खड़ा करना चाहता जो भी नुक्सान हुआ है, उसे फिर से हाजिल करना चाहता हूँ, समझा, समझा के ठक गया, फिर भी वो नहीं मानी, मानी की भी नहीं, गल्ती मेरी ही है, अब तक मैं बीवी बच्चो के बारे में ही सोचता था, उसकी क्या गल्ती है, और आप भी बार बार पूछ रहते न कि क्यों फोन को बार बार उठा कर देख रहे हो, नहा सिम है, इसका नंबर एक मेरे पास है या फिर मेरी बीवी के पास, मुझे घर छोड़े हुए दो दिन और दो रात गुजर चुकी है, लेकिन अभी तक, जिन्दा हूँ या मर गया हूँ, ना कोई फोन आया, ना कोई मै उसका एक कॉल, जब मैसेज आया होता, तो मैं वापस चला गया होता, लेकिन उसने पुलाया ही नहीं, तुम्हारे बीवी को जान से मार देना चाहिए, मार दू क्या, पीया मैंने, और टाहिट तुम हो गया है, भाई, भाई, भाई आप जाकर सोजो, अरे रुको, क्या है, कल तुम मेरे साथ आओगी क्या, अगर तुम मेरे साथ काम करोगे तो तुम्हे कुछ पैसे भी मिलेगे, जिससे तुम अपना करजा भी चुका सकते हो, समझे, आपका पैसा मुझे नहीं चाहिए, लेकिन आओंगा, क्योंकि आप मुझे अच्छे लगते हो, चलो, चलता हो, मुझे नही करना ही अच्छे जिससे भी मुझे रहाते हो, चलो, चलो, बदले दुम्हे करना हो, चलो, चलो, अजिससे अचल II ut तुम्हे करोभी कुमा entity भूजेज़ कोन्यात्य देक्ट में रूज्टेयु आज वॉरू टेज़ उन्हुन केल। यह जो जब नाम है सार, हाँ सर, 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 गाड़े के काज बन थे और अचे अन था सर, मुझे लगता है एक्सिडेट नहीं कारण नहीं है, सर, मुझे और कुई दुसरा कारण नहीं लगता है, सर, सर, बौड़ी को पोस्मोटम के भीज़ दिया एसा, ठीक है सर, झाल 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 झाल। अरे भाई इतनी चल्दी तुमने कार कहां से अरेंज कर ली तुम बजे इतना मामुली इंसान भी मत सम्झो आज तुम बहुत रिलेक्स लग रहे हो हाँ यही तुम्हे चाहता हो कि तुम खुछ रहो हुआ मैंनकाइंड वॉज बॉन अर्थ इतने वर मेंन टो डाय हीर हिंदी के हर फिल्म का हीरो यही कहता है लेकिन अब यह मैं गह रहा हूं यह तो बहुत बड़ा है रगुभाई का घर रवी चंद्रन उसका नाम है रवी चंद्रन अईयाशी के रगुभाई हिल्टॉप रगुभाई करना टक में फाइस्टार होटल खोल चुगा है नया प्रोजेक्ट कारवार में है समुंदर के किनारे 10 एकड में उसका फार्म होसे बेसिकली आया मैंने आर्किटेक्चर बट आर्किटेक्चर इस माय पैशन उफर की बेटी अनामिका मेरी फेस्बूप फ्रेंड है उसी की जरिये मुझे ये प्रोजेक्ट मिला है इसके बारे में काफी चर्जा भी कर चुगा हो बड़ा प्रोजेक्ट है अगर हमें मिल जा अबिड़ा वेटा खिलो अभी तुम ड्राइविंग करू मैं जर आराम करूगा ठीक है ला ऑचाई कर दो कर दो का प्रोंगा... जल एक पहुआमा? कर दो कर दो कर दो कर दो ब hail सबसानर कर बोला है ब बपकाद पंड़ा खाँ बगा तर the फम थम का उलिड़ा प्राव काझनी음 पूसमोटम रिबोट में कार्बन डॉकसाइड मिला है गले में एक मार्क है शायद उसीट बेल करें और उनके बलड में अलकोहल पाया गया है सर मरने से आदे घंटे पहले अपने बैंक में रखे हुए सारे पैसे मतलब 32 करोड नाइजीरियन के एक अकाउंट में मैडम ने खुद ऑनलाइन ट्रांसपर किया है सर यही है वो नंबर मने ट्रांसपर के सिलसिले में एस पी ऑफिस में एक इंक्वाइरी आई थी यह तो छोटा सा इजवल ट्रांसपर है इसलिए मैंने सम्हाल लिया बना हुआ हुआ है मuw चल्रांस ब्रांस हेलो रगु भाई मैं खुराना कुराना तुम किदर हो मैं अब ही यहां कोचीन में हूँ मैंने तुम्हें तीन दफ़ा तुम्हारे पुराने नंबर पर कॉल किया था कौन है खुराना इस वक्त तुम कहा हो तुमसे तो बात के हुए लगभग छे महीने हो गए चलो अब जाके तुम्हें मेरी याद आई है रीना है क्या बाजू में रीना को फोन दो जड़ा हलो हलो वटापन रेनू रेनू मर गई तुर गटना हुई ये करके पुलिस बोलते लेकिन मरने से सिर्फ आदा घटा पेले अकाउंट से दूसरे अकाउंट में सारे पैसे ट्रांसफर करती है मैं क्या करूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कुछ मुझे कुछ डाउट लग रहा है यहां पे हालो थोड़ा होल करना क्या कर रहा हूं क्या कर रहा हूं क्या कर रहा है क्या कर रहा है सिट डाउन सिट डाउन अब मुझे पैचवान करे वह ना क्या कर रहा है अब मुझे क्या करना जो चाहे है ले लो हम लोगों को मत मारो हम लोगों को छोड़ दो प्लीस έожу से, यह मैंने system , यह मैंने system , यह मैंने you यह मैं.. यह मैं.. ले ओ झाल झाल करवान के लिए हमें मत मारो प्लीज तुम तीनों के अकाउंट में जितना भी पैसा है मैं जो अकाउंट नमबर दे रहा उसमें ट्रांसफर कर दिये इसलिए नमब दे रहा उसितना इस 2019 के प्लीगश्य चिंद्यश ट्रांसपर करें जोरकें अकाउंट कांड में नगे अर्लन नियुक्ति के अंड्साओ येलो, चलो, लिखो, लिखो, मैं जो घह रहा हूँ, पैसो की कमी के कारण, मैं मजबूर हो गया, आत्महत्या करने के लिए, पैसो से भी केमती है जिन्दगी, है ना रोगो भाई? येलो, लिखो, जज वोगो चात्वी, है झात्तुप्स, लिखो, येलो, आत्महत्त क्या वालत इस निदा का सब्सक्राइश। वेलो वेलो भाण लेकर जल्दी से उपर आई क्या वात है हेलो का ओवा? कि बहुआने यहग मताइव है कि दे जिएर जाओ कि बहुता मताओ कि अच्छाने करें रहादा कि अच्छाने को प्रहा आए प्लाइब है कर दो करता है तो जॉन, हाव इस माई होम, इस ब्यूटिफुल, जितनी खुबसूरत तुम हो तनी खुबसूरत तुम्हारी सोच है, इस घर को देखते भी लगता है, इंडेस्टिय में तुम्हारी जैसा कोई नहीं होगा, मैंने बोला था ना जॉन के बारे में, हम दोरों ने एक पार्ट क्या है, क्या है, क्या है, क्या है, मुझे तो यकिन नहीं होता कि इतनी खुबसूरत बेवी होने के बाद, इंसान दूर कैसे रह बाता है, अग्या, इस थ्री ओ क्लॉक, जॉन, ओ जॉन, चलो लंच करते हैं, हम ग्राउंड प्लाजा जाएंगे क्या, किस लिए, इफ यू डॉन्ट माइंड, अगर मैं आपके लिए खाना बनाओ तुम्हारी बहुत अच्छा और बहुत स्वादिष्ट खाना तुम्हारे लिए ब क्षका जाktना बनाओ करता हो, किसले लिए जुम्हार को कि भरक्षकने चोई हुआगाा जब यूनका मइदा है, क्क रहारा करते हैं, हम ग्राईक है व और रहारा इने हम जूऑ Crispy खाने हूम्हार किसले जुम्हार क्हारा अच्चा हम्हार बहर Signut जलो किसे मेंध हाया थु प्राइब में जाना है ना हमें ठीक है साथ बचे मीटिंग है बोला था ना मैंने वो कैंसल कर दिया को कि प्राईकतो expose में कि अव्याईब क्यो? कुप rein क्याईन और थूचिप क्योप प्लीज प्लीज में प्लीजर प्लीज देखिए प्लीजर में जा इजए में डिल में बन्ती थजनू वो नटूना हुआ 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 पासवर्ड हुआ पासवर्ड मैथ्यू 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 इन में से जरूरी क्या है क्या बताएंगे प्लीज प्लीज छोड़ दो मुझे टेल मे समय बर्बाद मत करो मेरे सवालों का जवाब दो मुझे जवाब दो ओिक है मुझे बर्बाद प्लीज गुभ मुझे को मुझे भुप सहनété करlear हुआ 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 है हम बाहर घूमने जा रहे हैं कम ओन हमें ड्राइब पर जाना है इतना पसीना क्यों चूट रहा है तुम्हें डर लग रहा है हम अलो पुली स्टेशन क्यों अलो पुली स्टेशन क्यों पुली स्टेशन पुली स्टेशन क्यों पुली स्टेशन क्यों भी हो लेकिन तुमने मुझे इस चक्कर में क्यों फसा दिया अलो पुली स्टेशन क्यों पुली स्टेशन क्यों पुली स्टेशन क्यों अलों कि भी है कि तुम जिए क्यों पसाया कि तुम अज़ पसाया कि तुम पसाया लोको कि तुम जना यज़ यज़ कि ये धुज झाओ ये वालाए पारा ये भूल से येफ़ हुब एब हुब, हुआ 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 है तुम्हें कारवार में मैं लेकर नहीं आया नहीं आया मैं भगवान ने तुम्हें भगवान ने लाया है यहां पूछो उसे क्यों लाया शाली मार्वेश शोफ्ननंगल तांगलोडे वर्मनंगल नंगलोडे शाली मार्वेश एक मिनिट ना हेलो तुम किधर हो कितने दिन होगे फोन तक नहीं किया तुमने तुमने जो नंबर लिखके दिया था वो भी कहीं खो गया मुझसे किधर हो कैसे हो मैं पेचैन हो रही हूं कुछ मत कहो जल्दी आजाओ अपने पूरी जायदात बेचकर सारे करजे चुका देंगे तुम यह सब सोचके परिशान मत हो तुम आरे माबाप नहीं है तो उनके जगह पर हम लोग है ना तुम्ही कुछ तकलीव होई थी तो पहले हमें बताना चाहिए था ना वो बैचवाले का नाम क्या बूला था बेटी हाँ साइमन मैं उसे इधर ही बुला लेता हूँ हमें उधार लिया है तो चुकाना तो पड़े गई अब अगर अपनी जबान से पलड़ जाएंगे तो बड़ी बदनामी होगी प्सक्राव बड़े तो पलाएंगे को भी जाएंगे हैं क्याज़ चुकाना था मैं पड़े धर अजम्स स्क भावाओंगे मैं याज़ इस्वाल अप्सित्वकाना थार स्क मथा बुल्दा करो अगिए कर दो कर दो कर दो कारवार में लेकर नहीं आया, नहीं आया भगवान ने, तुम्हें भगवान ने लाया है, पूछो उसे, क्यू उसे, क्यू आया, क्यू आया, क्यू आया? कल कारवार में था काफी लंबी जनी दी जाल प्रिफर सम टाइम कर दो कि शायद अब तुम्हें पता चल ही गया होगा कि कारवार और यहां पे तुम्हें कौन लिग गया है देखो जॉन तुम लोगों के बीच कुछ सीरेस इशूज हो सकते हैं लेकिन तुम जो कर रहे हैं उसे काम सुधरेगा नहीं बिगड़ जाएगा किसी बात के लिए किसी को मार डाला यह कौन सा तरीका है ओके जॉन तुम खुद को और मुझे देखो उस ट्रेन नियातरा के पहले हम दोनों अजने भी थें फिर हम दोनों यहां क्यों आखिर मैं यहां क्यों हूं कि बहुत इंतिजार करना पड़ा जब मैं आया जॉन भी यहां आ गया था सुभाष सेर तीन चाहे लेना सॉरी मुझे नहीं चाहिए चलो वहां बठते हैं हावा अच्छी आएगी इस घर को खड़े दे कितने महने वे दो साल प्यूटिफूल हाउस इंटिरियर वर्क बहुत अच्छा है सब रेनू की पसंद है ब्लांक्स, कॉटन्स, फीनिक्स, लैंड्सकेपिंग, एवरिधिंग सच कहू तो मेरी वाइब भी ऐसी थी, घर ही उसका सपना था लेकिन वो यहाँ पर नहीं, आसाम में, प्रमा पुतरा के बगल में वहां मैंने दो एकड़ जमीन खरी दिये, रेटार्मेंट के बाद सोच रहा हूँ वह ही रहूँग सुबाश, तुम घर जाओ, सर कुछ जरूरत हो तो बताईए मेरी बीवी पाच मेने की प्रेगनेट थी, जब मुझे मलेशिया जाना पड़ा लेक आउप पार्क प्रडक्शन में मैं क्रियेटिव इट का काम कर रहा था दिन में चार-पांच बार स्काइब बेबाद करके दिल को मन को तसली देता था कभी-कभी तो ऐसा लगता था कि फ्लाइट पकड़के उसके पास चला जाओ मगर वो कहती थी जो काम नहीं करना हो वह मत किया करो अगर वहां से काम छोड़कर भाग कर आए तो आपको उन्हें कितना नुक्सान भरकर देना होगा पता है क्या तुम्हें पहले वहां का काम पूरा करो फिर बाद में आराम से वापस आजाओ यहां पर मा है पापा है डॉक्टरों की फॉज है फिर किस लिए डर रहे हो वाट अपन? अजस्ट वांट टेल यू सम्थिंग अधर्ण के शौकिंग्ट निवसफर यू अम्सो एक्साइट अज़ थिधा अजस्ट देखो मजाग मत करो मताओ मुझे क्या हुआ मेरे पेट में चार बच्चे है क्या? मेरे पेट में तुम्हारे चार बच्चे है सुपन्दा शायद तुमको पता नहीं मगर मैं तुम्हारा कर्ददार बन गया हूँ 46 येर का सेलिब्रेशन तुम्हें पता नहीं तुमने मुझे बहुत बड़ी खुशी दी है यही वोका है सेलिब्रेशन करने का मैं बाप बनने वाला हूँ अखिर वो देना ही रहा मैंनी कॉंग्रेट्स मिस्टर जॉन डेविट यूर वन अफ लुक्यस्ट फादर इन दे वर्ड थैंक्यू बट रमेंबर पर गोट सेंग मुझे पता है मुझे पता है थैंक्यू थैंक्यू भाई मैं गोट मैं हर पल हर समय अपनी दुनिया सपनों में जी रहा था घर में आफिस में कार में हर समय मैं अपने बच्चों को देखता था और जब भी मौगा मिलता था मैं स्काइप उनसे बात करता है यह चारो बच्चे मुझे तंग कर रहे हैं बिल्कुल तुम्हारे जैसे यह चारो एक ही साथ सोएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं किसी एक को सुला दो तो चारो सो जाते हैं मा नहीं है क्यों मा किचन में बच्चों का दूत रेडिक कर रही है तुम इधर आ जाओ चारो तुम यह देखकर मैं जरा चैन की नीन सोंगी समझे ना हाँ ओके मेरी बीवी चाहती थी कि हमारे बच्चों का बद्दे हम हमारे घर में मनाए मैं भी वही सोचता था इसके लिए मैंने वीजा के लिए अपलाई भी किया था मुझे लगा कि अब हम बहुत जल्द मिलने वाले हैं देखो यहाँ पर जादा से जादा इंडियन है ना पासपोर्ट ना वीजा कुछ भी नहीं है इनके बीच में ही पिता जी अंकल से मिले थे दोनों साथ में आसाम में कभी काम किया करते थे अंटी और उनकी बेटी भी साथ में है सुनकर मुझे बहुत तकलीब हुई हे सुनो रगु अंकल और उनका फ्रेंड हमारे हाँ आए है पापा ने उनको स्पांसर करने का फैसला किया है उन्हें वापस उनके गाउं भीजने के लिए मैं जरा बच्चों को कुछ खिला के वापस आती हूं ठीक है बाई अच्छा सुनो उनका टिकट भी रेडी हो गया है हमारे साथ की फ्लाइट का वैसे हम इंडिया ही जा रहे हैं तो सोचा उन्हें भी साथ लेकर थोड़ी सी शॉपिंग कर लेती हूं जैसे ही उन्हें उनकी टिकट मिली उनके चैरे को देखते ही पता चल रहा था कि वो कितने खुश है मेरी तो आखों में आसु आ गये उनकी दुआ हमारे बच्चों को लगे अच्छा हुआ ना वही थी उसकी आखरी कौन उसके बाद दो दिन हमारी कोई बात नहीं हुई और तीसरे दिन खबर आई कि जोसब और उसके परिवार ने खुदकुशी करी मैंने मेरे बच्चों को इतने करीब से पहली बार देख रहा था हन्ना के पिताजी तकलीब में हो और वो आत्मत्य करें इस बात में मुझे विश्वास नहीं हो रहा था मुझे पता चला कि उनके अकाउंट का पैसा कहीं ट्रांसफर हो गया है उनके मरने से आदा घंटा पहले उनका सिंगापूर कंपनी के साथ कोई केस चल रहा था इन सब बातों को सोचके मुझे लगा कि ये आत्मत्य नहीं है पर पुलीस के तैकिकात में उन्होंने कुछ मेल चेक की और उन्होंने ये डिसिजन दिया कि ये आत्मत्य नहीं है और केस क्लोस कर दिया अगर मुझे नहीं लगता ये सच है इन सब बातों का मुझे कोई जवाब नहीं मिला और सोचते सोचते एक साल निकल गया जनाब कोई तकलीव वाराकुमसलाम, I am sleeping कोई दिक्कत तो नहीं है सॉर्य ठेक है UAE Highway Development के कॉर्टरस में रहने वाले जॉर्ज जोसफ इंडिया के है, खुद की गाड़ी में दमखुटने की वज़े से मारे गए जोसफ खुद की गाड़ी में की मरे पड़े है पुलिस ने ऐसी रिपोर्ट जारी किये यह प्रवासी चेनल इस मौत की हर छोटी हे छोटी बात को जन्ता के सामने रखता रहेगा आप कहीं मच चाहिएगा जोसफ जोज और उसके परिवार की आत्महत्या का पूरा सच आपके सामने आएगा परवासी चेनल इस मौत की स्पेशल इंविस्टिगेशन करने जा रही है यह एक एक्सिडेंट है या कोई साजिश गाड़ी के लौक सिस्टम की वज़े से मौत हुई ऐसा पूलिस ने रिपोर्ट किया है फिर भी यहां के आटोमोबाइल से एक्सपर्ट वालों का और सिटी के लोगों का कहना है कि लौक खोला जा सकता था और खुद को सुरक्षित बाहर निकाला जा सकता था मुझे लगता है इन सब के पीछे कोई राज जरूर होगा प्रवासी न्यू चैनल ने तीन दिन के अंदर ही इस मौत की जानकारी जंता के सामने रखी थी मगर अगले ही दिन ये मौत नहीं आत्महत्या है ऐसा रिपोर्ट उना ने दिया बिजनेस में भारी लॉस होने की वज़ा से जौसफ जोज ने परिवार के साथ आत्महत्या कर ली ऐसा उसके जान पहचान वालों का कहना है यही इशारा हमारी इन्वेस्टिकेशन टीम का भी है रिशासन की वज़ा से जौसफ जोज को काफी नुकसान उठाना पड़ा था इसलिए वो मजबूर था इस तरह का कदम उठाने के लिए सिंगापूर में एक कमपनी के साथ उसकी एक बहुत बड़े डील का सिलसिला चल रहा था और शायद यही वज़ा है उसकी आत्महत्या का ऐसा लोगों का मानना है मरने से एक घंटे पहले उसने अपने एकाउंट के सारे पैसे सिंगापूर की दो कमपनियों में ट्रांसफर किया है सुत्रों से पता चला है कि वो आजकल काफी दबाव में थे और शायद इसी वज़ा से उन्होंने एक कदम उठाया और तब तकलीफ से परिशानी जद कवाने के बाद सुसाइड करने जैसा हर वक्त मेरे वर गुजर रहा था उस दिन शाम को सारा सामान पैक करके हम हम सब जोसफ सर के घर पे चले आए प्लीज कम प्लीज थैंक यू यह है अंकल करूम पच्पन डिग्री में जलते हुए आग से जोसफ सर के ठंडे बंगले में घूमते वक्त हमारा खोयावा घर हमें याद आ गया हम यहीं रहने लगे तुमने क्या सोचा घर जाने के बारे में मरने के लिए उतना दूर जाने की जरुरत नहीं है इंडिया जाकर कैसे जीएंगे पैसे देने वाले रात दिन फोन कर रहे हैं सबके पैसे देने हैं अब मैं उन लोगों को क्या जवाब दू फिर मैं उन लोगों के साथ किसी भी तरह इंडिया जाने की सोच रहे थे टीकट हाथ में आने तक अभी सोच सोच के दिमाग खराब हो रहा है दो तिन प्रॉपर्टी खरीद रखा था वो भी बेच दिये महल जैसा एक घर है वो भी अपनी बहन के नाम लिखकर रखा है अभी जाकर उस चत के नीचे सो होना पड़ेगा मैं उदर नहीं रहूंगी तो फिर कहां जाओ कि चुप खड़ी रहो यहीं पर पांच पीडियों तक खाने की चाहदा जोसफ सर के पास है हमारी खोई हुई जिन्देगी वापस पाने के लिए यह हमारे हाथ में आजाए तो क्या तकलीफ है चोरी करोगे जंगल की कसम भूक लगने पर शिकार करके खाने में कोई बुराई में इस हालात में इधर भी और गौँ भी जाकर हिम्मत और ताकत दोनों की जुरूत पड़ी है अब जिन्दा रहने के लिए दोनों में से एक फैसला होना चीए प्रूड़ी है अबंदा अजाए हुआ है हुआ है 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 हमाज करके किसी को चगाओ मत बच्चे की गर्दन पर रखा चाकु थोड़ा दबाया तो बस मर जाएगा नहीं मेरे बच्चे को कुछ मत करना तुम लोगों को क्या चाहिए तुम्हारे और तुम्हारी फैमिली का बैंक अकाउंट में रखा हुआ फुल अमाउंट मैं जिस अकाउंट मैं बोलूँगा उस अकाउंट पे ऑनलाइन ट्रांसफर करता हुआ एक मिनिट भी लेट हुआ तो बच्चे जिन्दा नहीं रहेगा अब ताइम तीन बच्च रहा है पांच बच्चे की फ्लाइट है साड़े तीन से निकलना है इधर जो भी चल रहा था किसी को पता नहीं चलना चाहिए बच्चे हमारे साथ ही होगे मेरा राज्या बिटा चुप हो जाओ मत रो मम्मी गाड़ी में दूद का बोतल रखा की नहीं हां लाग कर सब रख दिया है रुको चलते हैं बच्चे को दे दो प्रॉब चाहा बच्चे का बच्चे को दुब यह हैं बबबल बबल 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 सब ठीक है टिकट वगरा लिया ना ओके बाई बाई सब्सक्राइब श्रेटी श्रेटी श्रेश श्रेटी श्रेटी श्राव श्रेटeye प्रणस वर भाउ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है कि सोच समझ कर हम लोगों ने एक अदम उठाया था वो सच्टे वक्त अब दर्द होता है पर उस वक्त कुछ कलत नहीं लगा इतने सालों का मेरा एक्सपिरियेंस एक मिनट में बरबाद हो गया कुछ गलत नहीं किया उन साथ लोगों का जीवन हम नहीं लिया पर उससे पहले एक एक चीडिया तक नहीं मारी उन बच्चों का चेहरा मेरे सामने आता है तब मैं सीना ठोक के यही कहता हूं कि जंगल की कसम भूक लगने पर शिकार करके खाना कोई गलत काम नहीं यह सब जो भी किया वो अपने आपको बचाने के लिए किया अगर नहीं करता तो वो लोग मुझे और मेरे परिवार को मार देते इसलिए बचने के लिए कोई पाप नहीं किया कोई पाप नहीं किया कोई पाप नहीं किया कर्शो कर्सel अगर में ब्रत किया कर्शो कर्से बारान करशा नहीं पाप नहीं बैंक में कुछ नहीं है, बस ये कार और घर है, जिसे सुभाज के नाम कर दिया है ओके, मैं रिड़ी, कैसे होगी मेरी मौत्थ नो, जो, नो जहाँ आओ, वही खड़े रहो, और मेरी पात सुनो ट्रेन में ही मैंने तुम को देख के पैचान लिया था कि तुम कुछ छुपा रहे हो, कोई राज है तुम्हारे दिल में सब कुछ पता होने के बावजूद भी, तुमने उस न्यूज को क्लोज कर दिया, इसकी सजा तो तुम्हें भोगत नहीं पड़ेगी गल्ती हो गई, उस दिन मेरी हालत की बज़े से, मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था साथ बे गुनाह लोगों को मारने के बाद भी, तुम्हारे पास कोई रास्ता नहीं था, है ना, तुम लोगों ने जो भी गुनाह किया है, उसकी सजा तो तुम्हें मिलनी ही चाहिए, तुम्हें नहीं लगता कि मैं सच बोल रहा हूँ, जॉन, भगवान के लिए इसको मत पारो, मैं तुम्हारे पैर पकड़ता हूँ, पेड नियूज, इस पेड मर्डर, मर्डर से भी बड़ा पाब, तुने किया है, तेरे आखों के सामने, तु इससे मरता हुआ देखीगा, तडपे का ये, यही तुम्हारी सजा है, और तुम्हें भुगत्भी पड़ेगी, कईड़े हैं, आण दू particip тебе में आखों क clockwise सब्सने क सब्सने के किया हुआ इसका तुम्हाले थ Pentagon पंझावन जुम्हारे थका उड़ता है en थे प्ल viol किया है, गुम्हारारी देख़ता है, आघव हाओगपेु झाझाव कित जवान का का ऍ現在 भी ख आदियू को उड़ता है, आख झाल! झाल खोगा है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है दो, तो, तो, तो. Mr. John David you are finished you are you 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 । खुराना मैथ्यू। लाइफ कैमरे के सामने अपना गुनाह कबूल करते हुए मारे गए। सारे लोग फेस्बुक के जर्याइए इस वीडियो को देखकर खबरा गए। टेविड और आनन्द रमन को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। एक साल के मुकदमे के बाद जोन देविट को पांच साल की स्रजा सुनाई गए आनंदरमन को मीडिया ने आनंदरमन को मीडिया के विचारों का सामना करना पड़ा ये किताब लिखकर पहले मैंने अपनी बीवी और बच्चों को सुनाया और लाश्ट पिस सुनाने के बाद मैंने उन लोगों से पूछा कि इस कहानी का विलेन कौन है उन लोगों ने कहा पता नहीं पर मुझे पता है इस कहानी का विलेन आनंद है मुझे पता नहीं है मैंने सही किया या गलत किया आनन्द रामन पत्रिका परवर्तक अजिए अजिए आज़ी मैं टाइर्ट आजिए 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 पर्फेक्ट मूड पर जनरलिस्ट पहले कहीं भी एक जनरलिस्ट क्लास में पढ़ते वक्त अपने टीचर्स की बाते मुझे याद है कि सचाही के लिए लड़ो और मैं लड़ता रहूँगा आनन्द रामन इदर से चड़ेगा ऐसा बताया था ना इस और स्चस्ट पर बताया ना यहिन है यह ने मैंने एक ही सीट है तुमारे अरे बोल दिया ना तुमको उच्छ लोग जो है समोसा खाके सुनिया ला कुछ लोग समोसा खाके पेपर फ्लेट बाहर फेक रहे हैं यह गलत है ना सर अधान मंत्री कहते हैं कि भारत सुच्छ अभियान चलाओ और अगर हम ही प्लेट बाहर फेक अरे यह समोसा पकड़ों सीधा पैंट्री से लेके आया हूँ अरे वो तुमारा बुक का है वाँ पेट न्यूज इस पेट मर्डर माइसल प्रूपन चैनलिस्ट इस किताब को लिखने के लिए ओवर्ड मिला था वह इसे मिला है यह मेरे काव का है बहुत अच्छा इंसान है इसे बहुत अच्छा लिखते हैं बहुत सुन्दर लिखते हैं इनका नाम है आनंद और यह आनंद की वाइफ टेवधी पिकट हाँ अगहाणी अब हम लोग क्या करेंगे रेन से कूद कर मर जाते ऐसे क्यों बात कर रहे हो अगर मैं गलत नहीं तो कोटूल के नत्राच से अब मैं सेट नहीं हूं विकारी हो गया हूं चीज इतना पास तक आया था पर हाथ में नहीं लगा रत्नगिरी वाड़पटना कुंडल पेटल लुदियाना जालन्द्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अंदर नजाने कितनी जगा घुम सर्पर्शनी था सुआमी की कुपाँ से वह अब कम हो गया है अब हमें घुखाटी जाना है स्युम्मि वही मिले फूर करेंकि और या हुआ क्योंकि मैं भी उतरी जारहां हूं इनसान हमेशा भविश्य में जीता है या तो भूत काल में इसी वज़े से वो बहुत तखलीप में रहता है